हेलो दोस्तों, मेरा यूट्यूब चैनल में आप लोगों का फिर से स्वागत है और मेरा नाम है RAHMUDDIN ANSARI और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल Sailor Ansari। तो आप लोगों की इंतज़ार की जो घड़ी थी वो ख़त्म हो चुकी है, क्योंकि TS Rahman में जीपी रेटिंग का एडमिशन चालू होना शुरू हो गया है। एडमिशन नहीं, मतलब उसके एंट्रेंस एग्ज़ाम का जो फॉर्म है वो तेईस दो दो हज़ार इक्कीस से लेकर इकतीस दो दो हज़ार तक भरा जाएगा। यानी सॉरी, इकतीस दो होता ही नहीं है, इकतीस तीन तक भरा जाएगा, ठीक है। तो रजिस्ट्रेशन उसका शुरू हो चुका है और अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो TS Rahman के वेबसाइट पर जाइए। उसका वेबसाइट का नाम है W W W dot T S Rahman O R G dot in, ठीक है, याद रखिएगा T S Rahman O R G dot in पर जाइए और वहाँ पर प्रीसी ट्रेनिंग का वेबसाइट है, वहाँ पर क्लिक कीजिए, जेपी रेटिंग पर क्लिक कीजिए और अपना फॉर्म अप्लाई कीजिए। फॉर्म अप्लाई करने से रिलेटेड मैं सब चीज़ें इसमें बताऊंगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि यदि मेरा चैनल आप पहली बार देख रहे हैं या मेरे यूट्यूब चैनल पर पहली बार हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और शेयर करना तो बिल्कुल ही ना भूलें, क्योंकि मैं Merchant Navy से रिलेटेड वीडियो हमेशा यूट्यूब चैनल पर लाते रहता हूँ। तो चलिए दोस्तों, आज कुछ नया जान लेते हैं। तो TS Rahman का जो फॉर्म है वो कल ही के डेट में रिलीज हुआ है तेईस दो को, और उसका जो लास्ट डेट होगा वो इकतीस तीन होगा, ठीक है। तो इसके बीच में आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। फॉर्म अप्लाई करने के लिए इस वीडियो में मैं आपको पूरा प्रोसीजर बताऊंगा कि फॉर्म कैसे अप्लाई किया जाता है और एंट्रेंस एग्जाम कैसे होता है, इंटरव्यू कैसे होता है, सब का वीडियो मैं एक ही में अटैच करूंगा। तो पूरा इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि फॉर्म कैसे अप्लाई होता है, एग्जामिनेशन फ़ी क्या है, कैसा क्वेश्चन आता है, इंटरव्यू कैसे होता है, एडमिशन कैसे होता है, फ़ी कितनी है, ठीक है। तो सबसे पहली बात रही है कि फॉर्म कल ही से यानी तेईस तारीख से शुरू हो चुका है और इकतीस तारीख तक भराएगा। फॉर्म को अप्लाई करने के लिए आपके पास क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए मैं आपको पूरा बता देता हूँ, ध्यान से सुनिएगा। आप टेंथ पास होना चाहिए, ट्वेल्व बोर्ड से मेरे को मतलब नहीं है, आपका टेंथ पास होना चाहिए और उसमें आपका मैथ साइंस होना चाहिए। यानी साइंस में क्या होता है, सोशल साइंस होता है, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी सब एक ही में होता है, यानी आपके पास वो साइंस होना चाहिए, ठीक है। उसमें आपका फोर्टी परसेंट मार्क्स होना चाहिए और इंग्लिश में भी फोर्टी परसेंट मार्क्स होना चाहिए, और सीबीएसई बोर्ड से हो या स्टेट बोर्ड से हो या किसी रिकॉग्नाइज बोर्ड से हो, ओपन बोर्ड नहीं चलेगी और डिस्टेंस नहीं चलेगा। अगर आपने इग्नो वगैरह से करके रखा है तो नहीं चलेगा, ओपन बोर्ड नहीं चलेगा, डिस्टेंस मोड नहीं चलेगा। अगर ये है तो वो एक्सेप्ट नहीं करेगा, ठीक है। तो state board, C B S E board आपके पास है तो आपका चलेगा। तीसरी बात, जो इसका एग्जामिनेशन फीस है वो सात सौ रुपये है, याद रखिएगा। सात सौ रुपये आप कैश पेमेंट नहीं कर सकते हैं, online ATM, debit, pen, net banking किसी से भी कर सकते हैं। चौथी बात, इसका मेन टॉपिक है, आपके पास इंडियन पासपोर्ट होना चाहिए। अगर जिस लड़के पास इंडियन पासपोर्ट है वही अप्लाई कर सकता है, अगर नहीं है तो अप्लाई नहीं कर सकता है। पांचवी बात, आपकी एज, अगर आप जनरल से हैं तो आपकी एज साढ़े सत्रह से पच्चीस के बीच होनी चाहिए। अगर आप ओबीसी से हैं तो तीन साल एक्स्ट्रा आपको छूट मिलेगा। अगर आप एसटी एससी से हैं तो पाँच साल एक्स्ट्रा छूट मिलेगा। यस, अगर आप ओबीसी से हैं तो आपकी एज अट्ठाईस तक कर सकते हैं, अगर आप एसटी एससी से हैं तो तीस साल तक कर सकते हैं। तो ये पूरा प्रोसीजर मैंने आपको बता दिया। अब उसके वेबसाइट पर मैं डायरेक्ट आपको लेके चलता हूं और दिखाता हूं कि कैसे फॉर्म फिलअप करना है, उसका एंट्रेंस एग्जाम कैसे होगा और वगैरह वगैरह। तो उससे पहले मैं आपको बता देता हूं, जैसे ही आप फॉर्म फिलअप करते हैं, सात सौ रुपये का पेमेंट करते हैं, आपको मेल आ जाता है। अपना ईमेल आईडी प्रॉपर और अपना मोबाइल नंबर प्रॉपर डालिएगा, ठीक है। पूरा नोटिफिकेशन आपके मेल पर ही आएगा। मेल पर आपको कन्फर्मेशन आ जाएगा और उसका एग्जाम कब होगा वो भी आपको आ जाएगा। माने एग्जाम के एक सप्ताह पहले आ जाएगा आपको एडमिट कार्ड। एडमिट कार्ड आने के बाद आपका जो एग्ज़ाम होगा उसमें टेंथ की मैथ, साइंस और इंग्लिश पूछी जाएगी, ठीक है। टेंथ स्टैंडर्ड की मैथ, साइंस और इंग्लिश। और लड़के बोलेंगे कि सर टेन का जो होता है मैथ साइंस वो किस बुक से पूछा जाएगा? अरे जो आपने टेंथ क्लास में पढ़ा है उसी बुक से पूछा जाएगा। और इंग्लिश बुक से नहीं पूछा जाएगा, इंग्लिश पूरा Oxford junior grammar, Oxford junior grammar आप खरीद लीजिएगा। टेंथ स्टैंडर्ड का कोई भी ग्रामर लेकर पढ़िएगा, वॉइस नरेशन, प्रीपोजिशन जो होता है ना बेसिक पार्ट ऑफ स्पीच, उसी में से सब आएगा, ठीक है। ये हो गया। और कैसा आएगा वो जाके आप एग्जाम का लिंक वहाँ पर कहीं आई बटन में आपको फ्लैश होता रहेगा, वहाँ पर जाकर आप क्लिक कीजिए और फटाक से देखिए कि कैसा एग्जाम आता है। मैंने ऑनलाइन दिया हुआ है। एग्जाम कंप्लीट होने के बाद अगर आप एग्जाम पास कर जाते हैं तो आपको इंटरव्यू के लिए कॉल आएगा। इंटरव्यू कैसा होगा, हिंदी इंग्लिश दोनों में जैसे आपको देना है आप दे सकते हैं। उसका भी आई बटन में कहीं लिंक में डाल दूंगा, आप जाकर देख लीजिएगा कि कैसे इंटरव्यू होता है लाइव। ये कंप्लीट होने के बाद अगर आप सेलेक्ट हो जाते हैं तब आपको नोटिफिकेशन आता है, you are selected in GP rating T S Rahman batch number इतना। आप अपना दो लाख उनतालीस हज़ार रुपये पेमेंट कीजिए, सीट बुक कराइए और जाकर सिक्स महीना ट्रेनिंग कीजिए। ट्रेनिंग कंप्लीट होते होते वहाँ पर कुछ कंपनी प्लेसमेंट देने के लिए आती है, उनका भी एक एग्जाम दीजिए, इंटरव्यू दीजिए। अगर आप क्लियर कर लेते हैं तो प्लेसमेंट लीजिए और सिर्फ पर जाइए काम कीजिए। तो यही इसका प्रोसीजर है। तो टी एस रहमान का फॉर्म आ चुका है, फटाफट आप लोग फॉर्म फिलअप कीजिए, फॉर्म फिलअप कीजिए, ठीक है, और बढ़िया सा फिलअप कीजिएगा, ईमेल आईडी और अपना मोबाइल नंबर बढ़िया से डालिएगा। तो चलिए मैं आपको मोबाइल पर कुछ थोड़ा मोड़ा हल्का फुल्का सिखा देता हूँ कि कैसे करना है। उसके बाद आप लोग तो खुद इंटेलिजेंट है ही है। तो thank you so much for watching this video.
इसके लिए आपको चल जाना है गूगल क्रोम में और वहाँ पर टाइप करना है W W W dot T S Rahman dot O R G. देखिए मैं टाइप कर रहा हूँ T S Rahman dot O R G. देखिए नीचे आपका लिखा हुआ आ गया T S Rahman dot O R G, उसी पर आप क्लिक कीजिए और क्लिक करने के बाद देखिए वेट कीजिए, टी एस रहमान की ऑफिशियल वेबसाइट आपको खुलेगी। देखिए आपकी टी एस रहमान की ऑफिशियल वेबसाइट खुल गई। पहला नंबर है प्रीसी कोर्स बुकिंग एडमिशन, उसी पर आपको क्लिक करना है। पहले वाले पर प्रीसी कोर्स बुकिंग एंड एडमिशन।
क्लिक करने के बाद थोड़ा सा वेट कीजिए, ये खुलेगा। देखिए खुल रहा है, देखिए खुल गया। Précis training course for general purpose rating, नीचे जो आपका एरो का निशान दे रहा है उस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद देखिए सिक्स मंथ की कोर्स है, तीन तारीख तेईस से लेकर इकतीस तक डेट है और एग्री पर क्लिक कीजिए। और उसके बाद टर्म एंड कंडीशन देखिए क्या बोल रहा है, यू पे ऑनलाइन फीस सात सौ रुपये, डेबिट और credit card, upload photo size photograph, passport agree with चालीस माने परसेंट चाहिए आपका। The candidate must have be score the ten percent marks of tenth standard, pass two years I T I course, government approval on fifty percent marks in final year. The candidate must have be secure minimum forty percent mark in English in a tenth standard. Note में लिखा हुआ है the candidate must have be pass tenth standard from the recognise board of distance agree, लिखा लिखा पार्ट टाइम और डिस्टेंस एग्री कॉरस्पॉन्डेंट और any combination the will not be considered. Age not more than पच्चीस years and not less than साढ़े सत्रह साल। Five years age relations of S C and S C candidate, three years for non creamy layer other background, ये आपको दिखाई दे रहा है। और आपके पास पासपोर्ट होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ है पर्सनल डिटेल आपको फिलअप करना है। तो पहले आपको फ़ोटो यहाँ पर अपलोड करना है, कोई भी फ़ोटो आप अपलोड कर सकते हैं। जैसे देखिए मैं आपको एक फ़ोटो अपलोड करके दिखा रहा हूँ। मैंने आपको क्या बताया कि पासपोर्ट आपके पास होना चाहिए, बिना पासपोर्ट के अप्लाई नहीं कर सकते हैं। फ़ोटो वाले पर क्लिक कीजिए, अपने फाइल में जाइए। मैं अपने फाइल में चला गया और मैं अपने गैलरी में जाकर और देखिए मैं आपको फ़ोटो अपलोड करके दिखाता हूँ। तो ये मैं अपना फ़ोटो अपलोड कर दिया, ये वाला फ़ोटो है मेरा। मैंने अपना ये वाला फ़ोटो मैं आपको क्या करता हूँ, तो देखिए यहाँ से मैं ये अपना वाला कोट वाला फ़ोटो अपलोड कर दिया। उसके बाद एप्लीकेशन डेट चौबीस तारीख को फिलअप करना हूँ। एकेडमिक ईयर्स जो है यही रहेगा, जीपी रेटिंग। और यहाँ पर आप मेल हैं तो मेल, फीमेल है तो फीमेल डालिए। अपना first name, middle name, last name, middle name है तो डालिए, नहीं तो last name. Date of birth यहाँ से आप क्लिक करके अपना कुछ भी आसानी से डेट ऑफ बर्थ अपना आसानी से आप, आप डाल सकते हैं। उसके बाद हायर क्वालिफिकेशन में टेंथ ही डालता हूँ, सेकेंडरी स्कूल। आप भी यहाँ पर अपना ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर डालिए। उसके बाद हाईएस्ट क्वालिफिकेशन में हमेशा आप टेंथ डालिए। देखिए मैं सबसे नीचे मैंने टेन प्लस टू किया है, लेकिन मैं टेंथ ही डालता हूँ। सब कास्ट में आपका जो, जैसे मेरा रिलीजन इस्लाम है तो मैंने इस्लाम डाला, आपका जो है डालिए। और अगर आपको वो छूट चाहिए तो non creamy layer by OBC डालिएगा, और नहीं चाहिए तो सिर्फ ओबीसी। सब कास्ट में मैं जुल्हा हूँ तो मैं जुल्हा अपना भरता हूँ। उसके बाद स्कूल अटेंडेंस आपकी क्या है वो डालिएगा, कब से कब किया। इंडोस नंबर आपके पास नहीं होता है तो नहीं डालना है और डायरेक्ट सबमिट करना है। उसके बाद आपको पेमेंट करना है, आपका कन्फर्मेशन आ जाएगा। तो यही एक छोटी सी वीडियो थी, तो थैंक यू.